कोरोना काल में आवश्यक वस्तुओं में मिलावट और आवश्यक वस्तुओं की बिक्री के मामले में सरकारी प्रतिबंधों का लाभ उठाकर तत्काल कार्रवाई करने के आदेश जिलाधिकारी विमला आर ने दिए हैं। उन्होंने स्पष्ट किया कि कलेक्ट्रेट में जिला उपभोक्ता संरक्षण परिषद की बैठक में वजन माप के साथ साथ खाद्य एवं औषधि प्रशासन इस पर ध्यान देगा। कोरोना संक्रमण काल को देखते हुए जिला उपभोक्ता संरक्षण परिषद की बैठक ऑनलाइन हुई। उपभोक्ता संरक्षण परिषद के सदस्यों ने बताया कि मनमाने ढंग से मूल्य वृद्धि और मिलावटी उत्पादों की बिक्री हो रही है, क्योंकि कई सदस्य कोरोना संक्रमण अवधि के दौरान समिति के समय के भीतर सामान खरीदना चाहते हैं। उन्होंने इस संबंध में वैध माप विभाग और खाद्य एवं औषधि विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिए। इस अवसर पर जिलाधिकारी ने भी नागरिकों से संबंधित विभाग में लिखित शिकायत दर्ज कराने की अपील की है। अगले कुछ दिनों में कोविड प्रोटोकॉल में ढील दिए जाने की उम्मीद है। ऐसे में प्रतिबंधित दुकानें, मॉल खुलेंगे। इस बार जमा हुआ सामान नहीं बिकेगा। इस संबंध में सावधानी बरतनी चाहिए। उन्होंने दुकानदारों से भी अपील की कि वे हानिकारक वस्तुओं को न बेचें। पिछले कुछ दिनों में तेल में बड़े पैमाने पर मिलावट की शिकायतें आई है। उपभोक्ता संरक्षण परिषद की पिछली बैठक में भी सदस्यों ने तेल में मिलावट का मुद्दा उठाया था।